नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की खास पेशकश डॉक्टर डॉट कॉम पर। हम सब चाहते हैं अपने पूरे जीवन में सुंदर दिखें, स्वस्थ रहे, अच्छा रहे, लेकिन कई बार कई लोगों के जिंदगी में कुछ हादसे हो जाते हैं जिनसे उनसे चेहरे से लेकर तो शरीर के कई अंगों तक ऐसी कुछ विकृतियां हो जाती हैं कि फिर उन्हें लगता है कि यार हमारी सुंदरता पर कुछ जो है वो दाग लग गए हैं। लेकिन घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आज के चिकित्सा विज्ञान में ऐसी आधुनिक तकनीक है कि जिससे आप प्लास्टिक सर्जरी के तर, का यूज करके फिर से अपने आप को सुंदर बना सकते हैं। वो कैसे, इस पर प्रकाश डालने के लिए आज हमारे साथ में जो डॉक्टर हैं, मैं उनका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। हमारे साथ में Dr. Darshan रे, Rewanwar। डॉक्टर साहब बहुत-बहुत स्वागत है आपका। मैं डॉक्टर साहब के बारे में बता दूं कि nagpur का बेहतरीन खूबसूरत सा हॉस्पिटल है ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल, जहां पर डॉक्टर साहब 22 सालों से प्लास्टिक सर्जन और कॉस्मेटिक सर्जरी का यूज कर रहे हैं और इनका अपना अनुभव जो है डॉक्टर एज अ डॉक्टर और डॉ-, जो जुड़े हुए हैं ऑरेंज सिटी से, मैं चाहूंगा डॉक्टर साहब कि पहले आप ऑरेंज सिटी से आपका जुड़ाव और फिर प्लास्टिक सर्जरी के बारे में उस जो आपका जो जर्नी रही है उस पर थोड़ा सा बात करें।
नमस्कार। आज 1 जुलाई यानी नेशनल डॉक्टर्स डे, इस अवसर पे मैं ये आप सबको बताना चाहूँगा और मेरे जो कलीग्स हैं, मेरे जो फ्रेंड्स हैं डॉक्टर फैटर्निटी से, उनको भी मैं हैप्पी डॉक्टर्स डे देता हूँ और उनको ये दिन के ऊपर मेरा जो एंट्री हो रहा है उसके लिए एक स्पेशल महत्व है, क्योंकि आज इंडिया में 1994 में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इसको लागू किया था in memory of doctor B C Roy, जो कि एक बहुत बड़े फिजिशियन थे और वो वेस्ट बंगाल के सेकंड चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं।
जी। जी।
और 1 जुलाई ही क्यों मनाया जाता है डॉक्टर्स डे, ये बहुत जनों को हमको सवाल मन में आता है। तो उसके लिए इनका जो जन्म हुआ था और मृत्यु दोनों, यानी birth anniversary and death anniversary, ये 1 जुलाई को हुई थी, इसीलिए इसी को चूज किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। एंड आज 1 जुलाई हर साल बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है इंडिया में डॉक्टर्स डे।
जी। और ये देखिए आपने जो जानकारी दी, कई लोगों को इवन मुझे इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी, उसके लिए मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ और पूरी टीम की तरफ से डॉक्टर साहब आपको और आपकी पूरी ऑरेंज सिटी की टीम को हम डॉक्टर्स डे की बहुत-बहुत बधाइयाँ देते हैं। डॉक्टर साहब, हम कॉस्मेटिक और प्लास्टिक सर्जरी की बात करते हैं, तो ये प्लास्टिक सर्जरी के लिए जब हम आम लोगों की बात करें तो उनके सामने एक चेहरा आता है कि कोई चेहरा जो है वो खराब हो चुका है, तो ये प्लास्टिक सर्जरी सिर्फ चेहरे की होती है या पूरे अंग की होती है, और वो किस तरह से, इसका थोड़ा सा विश्लेषण हम चाहेंगे।
देखिए, ये बहुत ही बढ़िया सवाल आपने पूछा है, क्योंकि आज हमारे पास कितने सालों से पेशेंट्स आते हैं और वो एक ही क्वेश्चन हमको पूछते हैं कि सर प्लास्टिक में यानी प्लास्टिक का सही मायने में अर्थ क्या है, कि जो हम प्लास्टिक हमारे डे एंड नाइट अपने जीवन में यूज कर रहे हैं उसका तो कोई संबंध नहीं है, फिर इसको प्लास्टिक क्यों बोला जाता है?
जी। जी। जी।
तो प्लास्टिक एक ग्रीक वर्ड है और ये प्लास्टिकोस नाम के वर्ड से डिराइव किया गया है, यानी उससे उसकी उत्पत्ति हुई है।
जी।
तो प्लास्टिकोस मैंने क्या कि जो भी एक मट्टी का गोला लिया और हमने उसको ढांच लिया, जो शेप में चाहिए अपने को, कटोरी चाहिए कटोरी, बर्तन चाहिए बर्तन, कुंडी जैसा, तो हम उसको अपने मन से ढाल सकते हैं।
जी।
वैसे भी शरीर का कोई भी पार्ट हम ले और उसको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको ढाल ले, तो उसको प्लास्टिकोस यानी प्लास्टिक सर्जरी बोला जाता है।
जी, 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 आप जो जैसा बता रहे कि जैसे एक कुम्हार जो है उसको आप एक मिट्टी दे दो और उसको उसको जो शेप आप देने के लिए कहो तो वो उस चक्री पर घुमा के जिस तरह से उसको शेप देता है, बहुत सुंदर सुंदर बनाता है, उसी तरह से एक प्लास्टिक सर्जन या कॉस्मेटिक सर्जन का काम होता है कि शरीर के वो अंग जो खराब हो चुके हैं या जिन्हें फिर से पूर्ववत करना है, उसके लिए उनको एक, एक तकनीक जो है प्लास्टिक सर्जरी की तकनीक से वो उनको फिर से खूबसूरत बनाते हैं।
हाँ। हाँ। देने के हाँ। बना देता है। काम होता है। बनाते हैं।
ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल से सर आप 22 सालों से जुड़े हुए हैं, यहाँ पर इस चिकित्सा पद्धति के लिए क्या-क्या सुविधाएं मौजूद हैं?
देखिए, ऑरेंज सिटी यह बहुत ही बढ़िया फैमिली हॉस्पिटल है।
जी।
उसका लोकेशन भी बहुत ही स्ट्रैटेजिक है, जो कि चार या पांच रस्तों के मिलन पे जिसको देवनगर स्क्वायर या खामला स्क्वायर बोला जाता है।
जी।
और ये बहुत खुली जगह है, जैसा आपको कोई भी हॉस्पिटल में जाने के बाद एक कंजेस्टेड लुक आता है, रोशनी नहीं है, हवा नहीं है बराबर, एक ऊंची इमारत खड़ी हुई है जिसमें पेशेंट को चलने के लिए तक जगह नहीं रहती बहुत बार। ये हमारे पास उसका कोई भी आ, ये ऑब्स्टेकल्स नहीं है।
इस तरह के ऑब्स्टेकल्स नहीं है,
तो एक खुली हवा वाला हॉस्पिटल है, बहुत बड़े बड़े पांच बिल्डिंग का आ, आ, हमारे पास उसका अवेलेबिलिटी है। और आज हमारे पास चार मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर्स है, डायलिसिस सेंटर है, तीन आईसीयू है और हमारे पास तिरपन डिपार्टमेंट्स है, 53 डिपार्टमेंट्स, और इसमें जुड़े हुए डेढ़ सौ कंसल्टेंट्स। ऐसा यह हॉस्पिटल 1996 में बना, जिसका आज एक विशाल वृक्ष में उसका रूपांतरण हो गया है।
रूपांतरण हो गया है, जो कि nagpur वासियों के लिए, और nagpur की ही मैं बात नहीं करूँ, पूरे मध्य भारत की अगर हम बात करेंगे तो उनके लिए एक ब्लेसिंग्स है कि जहाँ पर, और दर्शकों को मैं ये भी बताना चाहूँगा कि चाहे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हो या ऐसे कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पर एफिलिएटेड किया जाता है हॉस्पिटल्स को, वहाँ पर ऑरेंज सिटी कई जगह पे बहुत टॉप पर है, जहाँ पे आप सेवाएं ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल सबको सेवाएं दे रहा है।
मध्य भारत के लिए यह बहुत ही बड़ा अवसर है।
प्लास्टिक सर्जरी की हम बात करते हैं, कॉस्मेटिक सर्जरी की बात करते हैं, आपने भी जैसे बताया कि सिर्फ चेहरे से नहीं बाकी शरीर के विभिन्न अंगों को हम इसमें ट्रीट करते हैं। तो किन-किन ऐसी घटनाओं में प्लास्टिक सर्जरी की जो है जरूरत हमें पड़ती है, डॉक्टर साहब जरा इसको बताएं।
देखिए, प्लास्टिक और कॉस्मेटिक सर्जरी ये बहुत ही विशाल ब्रांच है।
जी।
ये हमारे मानवीय जीवन को हेड टू टो यानी हेयर ट्रांसप्लांट से लेके टो ट्रांसप्लांट तक इसका सब जगह एप्लीकेशंस है।
जी।
जैसा हमने बोला क्रिकेट में एक्स्ट्रा कवर के इसमें फील्डर को रखा जाता है, उसी हिसाब से प्लास्टिक सर्जरी यह ब्रांच है कि जो हर फील्ड में काम आती है।
जी, जी।
Neuro surgery, orthopaedic surgery, gynaec surgery, general surgery, dermatology, all type of ENT, ophthalmology. तो ऐसा कोई भी शरीर का भाग इससे अधूरा नहीं रहा जिसमें प्लास्टिक सर्जरी की आवश्यकता ना हो। दूसरी बात ऐसी है कि प्लास्टिक सर्जरी और कॉस्मेटिक सर्जरी में एक फ़र्क है कि जो प्लास्टिक सर्जरी हम पर्सन को नॉर्मल बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, but cosmetic surgery normal person को और खूबसूरत दिखाने के लिए कॉस्मेटिक सर्जरी का इस्तेमाल होता है।
जी। हम्म, हम्म। जी बिल्कुल, आपने ये जो फ़र्क जो बताया वो फ़र्क मेरा अगला सवाल यही होना था कि ये कॉस्मेटिक सर्जरी की हम जो बात करते हैं और प्लास्टिक सर्जरी की बात करते हैं उसमें क्या अ, अंतर है।
वही अंतर है। हाँ।
और ये दर्शकों के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि कई बार हमें लगता है कि मैं तो सुंदर हूँ, लेकिन मैं और सुंदर बनना चाहता हूँ, तो उसके लिए आपको कॉस्मेटिक सर्जरी की ज़रूरत है।
हो। बनना चाहता
और कहीं ना कहीं आप में कोई विकलांगता या हम कहें कि उस पर्टिकुलर आपके शरीर के में जो अपीयरेंस है उसमें अगर कोई खराबी आ गई तो उसको ठीक करने के लिए जो सर्जरी होती है उसे हम प्लास्टिक सर्जरी कहते हैं।
प्लास्टिक
डॉक्टर साहब, कई बार ये प्लास्टिक सर्जरी के बारे में एक पता नहीं रूमर है या सच बात है, आप ही उस पर रोशनी डालेंगे कि ऐसा देखा जाता है कि ये आम इंसान के बस की बात नहीं है, इट्स कॉस्टली या ऐसा कुछ है इसमें?
नहीं नहीं, वैसा कुछ भी नहीं है। देखिए, अभी मेरे 25 साल में चालीस हज़ार के ऊपर ऑपरेशंस हुए हैं।
जी।
इसमें चालीस हज़ार ऑपरेशंस में करीबन 80 टू 90 परसेंट ऑपरेशंस ये middle class and lower middle class और बिलो पॉवर्टी लाइन वालों के ही हुए हैं।
जी।
और ये जो है ये एक बहुत बड़ा मिथ है कि प्लास्टिक सर्जरी यानी बहुत ज़्यादा पैसा लगना, ऐसी कोई भी बात नहीं है। हाँ, हर चीज़ के लिए पैसा लगता है, बट उसकी आवश्यकता के अनुसार। कि जैसा अभी मैंने बताया कि प्लास्टिक सर्जरी में 30 से 32 सब स्पेशलिटीज है।
जी।
जैसा कि लोगों को लगता है कि प्लास्टिक सर्जन बोले तो क्या है कि मैं एक सर्जन के पास जाऊंगा तो वो हेयर ट्रांसप्लांट करेगा, एक जन लाइपोसक्शन करेगा, दूसरा टमी टक करेगा, चौथा उसको फेशियल एस्थेटिक सर्जरी करेगा, पांचवा लेजर सर्जरी करेगा, छठवां कैंसर रिकंस्ट्रक्शन सर्जरी करेगा, कोई ऑर्थोपेडिक डिफेक्ट रिकंस्ट्रक्शन करेगा। ऐसे उसके 30 से 32 सब स्पेशलिटीज है। इसीलिए कोई भी प्लास्टिक सर्जन को अपने जीवन में तीन या चार सब स्पेशलिटीज में ही वो माहिर होता है। और जैसा कि मैंने हेयर ट्रांसप्लांट किया या मैंने कॉस्मेटिक सर्जरी किया या मैंने लेजर्स किया, तो उस हिसाब से मेरे पास पेशेंट्स का फ्लो आने लग जाता है। समाज का एक बहुत बड़ा अंग जिसको बोले है बिलो पॉवर्टी लाइन, जो बहुत ही आदिवासी क्षेत्र से आते हैं, ऐसे लोगों में क्लेफ्ट लिप और पैलेट यानी फटा हुआ ओठ और फटा हुआ टालू, इनकी बहुत ही आ, क्या बोलते हैं, ज़्यादा मात्रा में ये डिसीजेस पाए जाते हैं।
जी।
जैसा गढ़चिरौली है, गोंदिया है, भंडारा है, यहाँ से ये पेशेंट्स हमारे पास काफ़ी मात्रा में आते हैं।
ऐसे रीजन जो जंगलों से क्लोज है, आ...
जंगलों से है, जहाँ पे न्यूट्रिशनल डिफिशियंसीज है, जहाँ पे बेसिक मेडिकल फैसिलिटीज भी अवेलेबल नहीं है। अभी इन लोगों को जब जन्म में से बच्चा ऐसा दिख जाता है तो माँ बाप बहुत नाराज हो जाते हैं और वो बोलते हैं कि यार ये बच्चे का कहीं ग्रहण तो नहीं लगा या माँ के पेट में किसी का शाप तो नहीं लगा।
<laughs> सॉरी।
ऐसे भी उसमें बहुत सारी गलत धारणाएं इसमें आ जाती हैं। तो हमने इसके लिए एक स्माइल ट्रेन नाम का प्रोजेक्ट खोला था, जिसको बिल गेट्स फाउंडेशन और ए बी एम एस एस नाम की जो ट्रस्ट है बेंगलोर के, इन्होंने उसको एनजीओ है, इन्होंने फंडिंग किया।
जी, जी, एनजीओज हैं। जी।
इसीलिए आज ये जो सर्जरीज है ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाती है।
तो जो रूरल के जो ब-, बच्चे या वहाँ के जो, अ, ग्रामीण क्षेत्र में जो लोग हैं, जिनको जो इस दुविधाओं से गुजर रहे हैं, उनके लिए तो ये मैं कहूँगा कि ये ब्लेसिंग्स है, एक वरदान जो कि ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल के माध्यम से आप उनको आप ये सुविधाएं मुहैया करा रहे हैं।
या ब्लेसिंग्स है, माध्यम से सुविधाएं दे रहे
डॉक्टर साहब, एक प्लास्टिक सर्जरी कहिए या कॉस्मेटिक सर्जरी कहिए, ये बरसों से चली आ रही प्रोसेस है, लेकिन हम कहते हैं कि बदल जो है वो शाश्वत है।
हैं।
तो बदलाव के साथ साथ में कुछ एडवांसमेंट भी हुए होंगे, कुछ नई तकनीक आई होगी, कुछ नए इंस्ट्रूमेंट्स आए होंगे, वो क्या है उसके ऊपर आप कैसे रोशनी डालेंगे?
आजकल प्लास्टिक सर्जरी बहुत ही बड़ा एडवांसमेंट के लिए बहुत बड़ा इसमें स्कोप्स आए। जैसे देखा हमने बर्न सर्जरी, जैसे आज हमारे जीवन में डे टू डे लाइफ में, जैसा घर में गर्म पानी गिर गया, बच्चे के ऊपर चाय गिर गई, घर में आग लग गई, शॉर्ट सर्किट हुआ, गैस सिलेंडर का ब्लास्ट हुआ। आज इंडस्ट्रियल ब्लास्ट हमने कितने सारे आज ऑरेंज सिटी में सक्सेसफुली किए हैं। जैसे कि हमने देखा है जो मैंने 2005 में एमएसईबी ब्लास्ट था, उसमें 12 इंजीनियर जल चुके थे Chandrapur thermal power station plant में।
सॉरी।
तो ये सीटीपीएस प्लांट का एक ब्लास्ट था। उसके बाद सेकंड ये जो था लॉयड स्टील का एक ब्लास्ट था, जो कि गुग्गुस नाम के प्लेस से आया था, उसमें चंद्रपुर के पास, तो वो 12 पेशेंट एक साथ बर्न्स आए थे।
जी, चंद्रपुर में।
उसके बाद निकिता फार्मास्यूटिकल जैसी कंपनी के 14 बर्न्स थे और उसके बाद उत्तम स्टील गलवा के 24 बर्न्स हमारे पास दो साल पहले आए थे। अभी जो इंडोरामा में बड़ा ब्लास्ट हुआ एक डेढ़ महीना पहले, उसमें छह बर्न्स एक साथ आए थे। तो ऐसे कई ट्रेजेडीज हमने ऑरेंज सिटी में सक्सेसफुली कंडक्ट किए हैं और हर पेशेंट को जीवन दान दिया है। बट अभी मैंने देखा कि लास्ट 25 साल के समय में जो बर्न्स में हमारे पास जो टेक्निक्स अवेलेबल रहते थे, एक सिंपल नॉन एडहेरेंट ड्रेसिंग भी मिलने को तब मुश्किल रहता था।
जी।
तब हम हाथ से पैराफिन गॉज बनाते थे।
जी।
आज रिसोर्सेस कम थे तब, और पेशेंट को बचाने के लिए भी मुझे जो त्वचा लगाता था तो मुझे उसको एक एक धागे से सिलाना पड़ता था।
<laughs> रिसोर्सेस कम थे।
आज स्किन स्टेपलर्स आए हैं, उसके बाद एडेसिव ग्लूज आए हैं, उसके बाद हमारे पास अलग अलग ड्रेसिंग टेक्नोलॉजी है जो कि आज तीन लाख से पांच लाख रुपए के बीच में भी कुछ कुछ इंटीग्रा नाम की जो डर्मल सब्स्टिट्यूट ड्रेसिंग है वो हमने साइंस के माध्यम से अवेलेबल हो गई है।
जी। जी।
इसलिए आज बर्न्स का परसेंटेज जो पहले 20 परसेंट या 40 परसेंट बर्न्स भी बचने के लिए काफी मुश्किल जाती थी, आज हम 60 टू 80 परसेंट बर्न्स बड़ी आसानी से उसको अपने घर भेज रहे हैं। तो ये जो साइंस का एडवांसमेंट है, जैसा लेजर्स आए हैं, तो पहले कैसा था कि बर्न सर्जरी के बाद जो वेंग हो जाता था तो उसमें सामाजिक उसकी जो ये थी रिहेबिलिटेशन प्रोसेस, वो रिहेबिलिटेशन नहीं होता था।
तो ये कहीं ना कहीं एडवांसमेंट का जी।
तो उसके लिए भी एक वो अपने समाज के ऊपर बोझ बन के वो व्यक्ति जिंदा तो है, हमने उसको ठीक तो किया है, बट वो कोई काम करने के लायक नहीं रहा।
जी। जी, उसको भी समाज में अपनी जो प-, पहले की उसकी जो प्रवृत्ति थी उसके साथ में जीने के लिए उसको बड़ी, अ, दिक्कत जाती होगी।
हाँ, दिक्कत हो जाती थी।
और आपने जो एडवांसमेंट की मदद लेके और अपनी जो सर्जरी की जो आपका ज्ञान है उन दोनों का सिंक्रोनाइजेशन करके उनको इस काबिल बनाया कि वो समाज में अपने स्थान से और सर ऊंचा करके वो जा सके।
बनाया। आजकल तो ये इंडस्ट्रियल बर्न्स के सब पेशेंट्स हमारे दो या तीन महीने में आप अपने ड्यूटी पे ज्वाइन होते हैं।
जी बिल्कुल।
और उनके जब चेहरे पे हम खुशी देखते हैं तो वो कहीं करोड़ों रुपए कमाने से भी वो जो खुशी है, वो हमारे लिए वो बड़े वरदान जैसी साबित होती है कि हम और इस फील्ड में आगे काम कर सकें।
एक अ, सर आप इसके साथ-साथ में आपने ऑन्कोलॉजी पर भी बहुत काम किया है और ऑन्कोलॉजी पेशेंट्स को के ऊपर में भी आपने सर्जरीज़ की हैं। तो ऐसा क्या है कि ऑन्कोलॉजी के पेशेंट्स को ब बहुत ज़्यादा अ, इन तकलीफों से गुज़रना पड़ता है और उसके प्रिकॉशंस के लिए क्या किया जा सकता है? आप क्या अ, बताएँगे उस पर?
देखिए, भारतीय समाज में हम आज भी देखते हैं कि तंबाकू, दारू, सिगरेट, गुटखा, ये जो सेवन होता है आजकल, इस बहुत आम किस्म की बात हो गई है और उसके कारण लोगों को समझ में नहीं आता है कि वो कौन से मुश्किल में आने वाले हैं आगे चल के।
जी।
जैसे कि मुंह का कैंसर, जबड़े का कैंसर, अन्ननलिका का कैंसर, थ्रोट का कैंसर, ये ऑल जो कैंसर्स है, ये ऐसी जगह पे पैदा हो जाते हैं जिससे आदमी ना सांस ले पाता है, ना खा पी सकता है बराबर।
जी।
इस सिचुएशन में वो जब आते हैं तो उनकी बहुत बड़ा, जब वो स्टेज वन में रहता है तब उसको कोई ध्यान नहीं देता है, स्टेज टू या स्टेज थ्री में हमारे पास वो आते हैं तो इसलिए उसका जो बहुत बड़ा अंग उसमें से निकालना पड़ता है। जैसा कोई स्त्री को अभी कैंसर ब्रेस्ट हो गया या कोई ऐसा जगह पे ट्यूमर हो गया तो उसका वो पार्ट हमको निकालना पड़ेगा। तो उस पार्ट का फंक्शन वापस लाने के लिए हम दूसरी मांसपेशियों का उपयोग करके वहां उसको उस मांसपेशियों के साइज और शेप में डाल देते हैं, जिसके कारण उसको वो अंग फिर से बनने में हम कामयाब बना देते हैं। जैसा अभी एक एकदम एग्जांपल देता हूं कि जैसे ये हड्डी हमने जबड़े की इतनी निकाल दी कैंसर के लिए, वो आदमी तो अभी खा नहीं पाएगा, तो हम पैर से फिबुला नाम का बोन लेके वहां पे माइक्रोवैस्कुलर टेक्निक से उसको जोड़ देते हैं, जिसके कारण वो, और उसके ऊपर हम छह महीने के बाद उसमें आर्टिफिशियल टीथ भी बिठा सकते हैं।
जी।
तो इसके कारण एक वो पुनर्जीवन जैसा उसको मिल जाता है, रीबर्थ है।
मतलब उसका रीबर्थ ही आपको करवाना पड़ता है। एक तो
और ये जो टेक्निक है microvascular and cancer reconstructive surgery, ये दोनों ने मिलके इसको बहुत ही बड़ा आ, उनका एक्सपेंशन हुआ है कैंसर सर्जरी में।
मैं तो कहूँगा कि आधुनिक व वैद्यकीय चिकित्सा के लिए ये वरदान है ही है ये चीज़ें, जिसका लाभ जो है क कैंसर अमूमन तो किसी को कैंसर हो ही नहीं, हम तो यही प्रार्थना करते हैं।
वरदान है, बहुत बड़ा वरदान है। प्रार्थना करते
लेकिन हमारी कुछ आदतें हैं कि हम सिगरेट पिएँगे, तंबाकू खाएँगे या हमारे खान-पान की जो अ, चीज़ें हैं, उनके ऊपर में सही तरह से अगर उसको नहीं करेंगे तो ये बीमारियाँ होनी है।
हैं।
हम तो अ, इस चर्चा के माध्यम से हम संदेश ही दे सकते हैं कि आप इनको इन सब चीज़ों से जो वैधानिक इशारा लिखा होता है, वो सिगरेट के पैकेट्स के ऊपर में, ऐसी सारी चीज़ों के उसके ऊपर में ध्यान दें। अ, डॉक्टर साहब जो आपने कहा कि हम किसी रीजन का हिस्सा निकाल कर फिर वो ऐसे हिस्से पे लगाते, तो फिर इसके कोई कॉम्प्लिकेशंस या रिकवरी पे डॉक्टर पेशेंट के रिकवरी पे कोई उस, उसका असर नहीं पड़ता?
नहीं, देखिए भगवान ने हमको शरीर में ऐसी बहुत सारी चीजें दी है जिसका ज्यादा यूज नहीं रहता है, वो एक्स्ट्रा बोले तो अपने को शरीर में माध्यम में अवेलेबल रहता है।
जी। जी।
तो ऐसे जो पार्ट है, जैसा अभी यहाँ की जो कुछ मसल्स है, pectoralis major, though it is useful, but उसका फंक्शन जाने से हमारे जीवन में कुछ बड़े हैंडीकैपनेस नहीं आता है।
ji. जी।
तो इसीलिए हम ऐसे टिश्यूज का इस्तेमाल करते हैं जिसका शरीर में कम से कम उसका उपयोग हो।
मतलब ये अपने आप में ही आपके स्टडी का जो भाग है कि आपको ये भी पता करना है कि भैया कि पेशेंट के किस भाग पे अपने को दूसरा मांस का हिस्सा लगाना है और कहाँ का लगाना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये तो आप जैसे एक्सपर्ट ही हमको बता सकते हैं।
हाँ, भाग है। हिस्सा लगाना लगाना है। हाँ।
डॉक्टर साहब, ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल इन सब चीज़ों, ये जो ट्रीटमेंट्स है, इनको मुहैया कराने के लिए क्या-क्या और बेहतरीन व्यवस्थाएं प्रदान करता है?
देखिए, ऑरेंज सिटी में कैसा है कि 24 into seven pathology lab है, रेडियोलॉजी टेक्निक्स है, सीटी एमआरआई है, मैमोग्राफी है, उसके बाद हमारे पास हिस्टोपैथोलॉजी सेक्शंस है, जिसके माध्यम से आज हम स्टेज कैंसर स्टेजिंग इमीडिएटली कर सकते हैं।
जी।
पेशेंट को मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर और लैमिनार एयर फ्लो जैसी फैसिलिटीज अंडर वन रूफ मिल रही है।
जी।
ट्वेंटी फोर इंटू सेवन फार्मेसी है और हमारे यहाँ डेढ़ सौ कंसल्टेंट्स अलग अलग फैकल्टी के रहने के कारण, जैसा कि इंटर डिपार्टमेंटल कोरिलेशन, जैसा मैंने कहा कैंसर पेशेंट का ऑपरेशन किया पर थर्ड डे समझो उसको किडनी का फेल्यूर होने लग गया या यूरिन आउटपुट कम होने लग गया, तो ऐसी सिचुएशन में हमको कॉल करना पड़ेगा नेफ्रोलॉजिस्ट को।
जी। जी। जी।
किसी को समझो हार्ट अटैक आ गया ड्यूरिंग द सर्जरी या ट्रीटमेंट, तो उसके लिए हम कार्डियोलॉजिस्ट को बुलाएंगे।
जी, जी, जी।
तो ये इंटर डिपार्टमेंटल जो हमारा अंडरस्टैंडिंग है ये बहुत ही बढ़िया है, जिसके कारण हम आज ये मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच जिसको बोला जाता है, इस माध्यम से कई पेशेंटों की जान बचाने में ऑरेंज सिटी लास्ट 25 साल से सक्सेसफुल रहा है।
जी। इतनी सारी सुविधाएं एक साथ एक जगह पे होने से मुझे लगता है कि आपको सर्जरी की या किसी भी ट्रीटमेंट के लिए बहुत ज़्यादा समय गंवाना नहीं पड़ता होगा और चाहे कोई भी रोग ले लीजिए आप शरीर का, उसके लिए ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आपको कम से कम समय में उसको ट्रीट किया जाए, उसका आइडेंटिफिकेशन किया जाए।
ट्रीट किया जाए।
जो सुविधाएं आप ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल के माध्यम से अपनी सेवाएं दे रहे हैं वो अपने आप में बहुत बेहतर प्रतीत हो रही है। चलते चलते डॉक्टर साहब, आप पूरे समाज को, आज डॉक्टर्स डे भी है, तो इस डॉक्टर्स डे पे आप ऐसी कोई भी चीज जो हमारे और आपकी बातचीत के दौरान भी अगर आपको लगता है कि छूट गई है वो, और कोई ऐसा संदेश जो स्वस्थ जीवन के लिए कारगर सिद्ध हो, आप कृपया हमारे दर्शकों को साथ में साझा कीजिए।
ये बहुत ही मूल्यवान क्वेश्चन है। देखिए कि इसमें अभी ये जो मेरा मैसेज रहेगा ये सरकार को है, यह हमारे जनता को भी है और हमारे डॉक्टर बांधवों के लिए भी है कि डॉक्टर्स डे एवरी ईयर हम सेलिब्रेट तो करते हैं, पर उसका कोई मूल्यांकन नहीं होता बाद में।
जी। जी।
जो आज मैं इस माध्यम से आपको बताना चाहूँगा कि डॉक्टर्स डे यानी क्या है कि आज डॉक्टर और पेशेंट के बीच का जो ट्रस्ट है वो बहुत कम हुआ है, जिसके कारण डॉक्टर्स के ऊपर आज बहुत सारे अटैक्स होते हैं, बहुत हॉस्पिटलों को तोड़ा फोड़ा जाता है। हम देखते हैं आज पुलिया टूट गया, रास्ता टूट गया, आज एक्सीडेंट्स हो गए बहुत बार, तो वहाँ कोई मारपीट नहीं होगी, बट हॉस्पिटल में एक भी पेशेंट के साथ प्लस माइनस हो गया तो उसका मुआवजा हॉस्पिटल और डॉक्टर्स को भुगतान इमीडिएट खामियाजा जो भुगतना पड़ रहा है।
उसका खामियाजा जो है वो भुगतना पड़ता है।
तो ये जो आजकल डॉक्टर और पेशेंट के बीच में जो ट्रस्ट है, फेथ है, एक सफलतापूर्वक उसका पुनर्गठन होना चाहिए। सेकंड थिंग, आज इंडिया में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट से फंड एलोकेशन काफ़ी कम होता है, जो आज वेस्टर्न कंट्रीज के मुकाबले में काफ़ी काफ़ी कम है। तो इसीलिए उसका अगर हमने जीडीपी में अगर हेल्थ के ऊपर बढ़ा दिया गवर्नमेंट ने, तो उसमें पेशेंट्स को और हमारे समाज में एक सफलतापूर्वक उसको हम हेल्थ की जो पॉलिसीज है वो लागू करने में कामयाब हो सकते हैं।
जी। हेल्थ को सर्वोच्च प्राथमिकता हमारे जीडीपी में देना बहुत अनिवार्य है।
हाँ, देना बहुत आवश्यक है। और तीसरी बात है कि आज हमको समझ में आना चाहिए कि आज कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट ये बढ़ते जाने का कारण एक है कि पहले डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं थे। जब मैं एक 25 साल पहले एक टेबल और कुर्सी और मेरे हाथ गले में स्टेथोस्कोप, इतनी तीन चीजें रह जाती थी, तो मेरे पास उसके लिए कोई पेशेंट को, पेशेंट भी हमको भगवान समझता था।
जी। जी। जी।
और आज ऐसा है कि मुझे किसी ने बोला कि आज मुझे हेडेक हो रहा है, तो भी मुझे डाउट आने लग जाता है कि बिकॉज बहुत बार हेडेक के पेशेंट्स को ब्रेन ट्यूमर, और तीन दिन पहले हमने हमारे हॉस्पिटल में हमारी एक सिस्टर का हस्बैंड को ब्रेन ट्यूमर पाया गया, जो कि हमारे पास लास्ट छह महीने से आ रहा था हेडेक हेडेक बोल के।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो अभी हमने बोला सीटी स्कैन कर, तो उनको लगता है नहीं भाई हॉस्पिटल डायरेक्ट मुझे सीटी स्कैन बोल रहा है, सिंपल हेडेक के लिए तो डॉक्टर का कुछ कमीशन है या हॉस्पिटल लूट रहा है। तो ये जो चीजें आजकल हमारे समाज में भी एक गलत धारणा के तहत जो, जोड़ी जा रही है।
गलत तरीके से जो है अप्रोच जो है वो गलत हो जाता
हाँ, तो देखिए कैसा डायग्नोस्टिक फैसिलिटी, कोई डॉक्टर को तीसरी आंख तो नहीं रहती है कि जो पेशेंट के अंदर देख सके, उसको भी अलग अलग डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज का यूज करना पड़, पड़ेगा।
जी।
जैसा कि कोई अल्ट्रासोनोग्राफी कि जो पेट में कहीं कुछ पल रहा है क्या, कहीं कुछ ब्लड टेस्ट करना पड़ता है, तब जाके आज हमारा डायग्नोस्टिक जो एक्यूरेसी है वो 98% तक अचीव क्यों हो चुकी है, क्योंकि हम लास्ट पाँच से दस साल में हमने उस अलग अलग टेक्निक्स हमारे पास आए हैं, एडवांसमेंट है।
एडवांस टेक्नोलॉजी का हम लोग यूज कर रहे हैं।
सिंपल एमआरआई मशीन का उदाहरण लीजिए, आज एमआरआई मशीन पहले पॉइंट एट टेस्ला थी, फिर एक टेस्ला आ गई, फिर डेढ़ टेस्ला, आज तीन टेस्ला एमआरआई, जिससे हम जवार के दाने से भी छोटा ट्यूमर हम इजीली डायग्नोज कर सकते हैं, हेड टू टो के, राइट।
जी। और वो भी हेड टू टो की जो हम जो शुरुआत की बात कर रहे थे,
अभी वो मशीन की कॉस्ट नौ करोड़ रुपए से चौदह करोड़ के बीच में आती है। तो वो ऐसा है कि कोई डॉक्टर उसको फ्री ना, हाँ, डॉक्टर्स को भी खर्चे होते हैं और हॉस्पिटल्स को भी काफी खर्चे हैं, जो कि आज बोला जाता है कि हाँ, हाँ, सफेद हाथी चलाने जैसा एक काम हो गया है हॉस्पिटल चलाने में।
हाँ, तो कहीं ना कहीं तो उसका और यही वजह है कि कई डॉक्टर, कई हॉस्पिटल्स के जो है ना ट्रांस मतलब ट्रांसफॉर्मेशन भी हो रहे हैं, मैनेजमेंट ट्रांसफॉर्मेशन।
हो रहे हैं।
खैर हम उस पर, ये हमारा चर्चा का विषय नहीं है।
चर्चा का विषय
तो आज हम लोगों ने जो बात की Dr. Darshan Rewanwar सर से, जो कि कॉस्मेटिक और
प्लास्टिक।
प्लास्टिक सर्जन है और ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल जो कि मध्य भारत का एक बेहतरीन सा हॉस्पिटल, वहां पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं। इनसे बातचीत के दौरान दर्शक और हम जो समझे हैं वो ये है कि एक प्यारा सा समन्वय अगर हम डॉक्टर फ्रेटर्निटी और पेशेंट के बीच अगर एस्टेब्लिश कर सके तो ये टू वे कम्युनिकेशन अगर प्रॉपर हो तो बेहतर ट्रीटमेंट, बेहतर इलाज जो है बिल्कुल आपके लिए सक्षम हो सकता है। साथ ही सरकार को भी ये ध्यान देना चाहिए कि पब्लिक हेल्थ के लिए जीडीपी मतलब बजट में ऐसा कोई प्रावधान करे कि ईच एंड एवरीवन जो भी भारत के नागरिक है कोई भी किसी भी तरह की स्वास्थ्य सेवा से वंचित ना रह पाए।
इस डॉक्टर डे पर हम यही मैसेज लेकर चलते हैं आने वाले साल तक, आने वाली जिंदगी में कि हम स्वस्थ जीवन की कामना करते हैं हमारी और आप सभी की। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पूरे ऑरेंज सिटी मैनेजमेंट का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारे से हमारा नॉलेज जो है आज आपने बहुत बढ़ा दिया, बहुत काफ़ी क्यूरियर और बहुत ही सामंजस्य पद्धति से आपने हमें समझा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
नमस्कार।